हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की जो ये चर्चा हम आपके साथ करने जा रहे हैं, ये आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम को लेकर के है, जिसका नाम है मंथली लव राशिफल। और साथियों, ये मंथली लव राशिफल है अक्टूबर 2024 का। और इस अक्टूबर 2024 में <clears throat> जो हमारे मेष लगन राशि के जातक हैं, जिनका कि एरीज असेंडेंट बनता है, उनकी लव लाइफ इस अक्टूबर 2024 में किस दिशा में जाने वाली है या किस प्रकार के रिजल्ट्स आपकी लव लाइफ को लेकर के आपको मिलने वाले हैं, पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे या निगेटिव मिलने की संभावना अधिक रहेगी, ये तो डिपेंड करेगा ग्रहों की स्थिति पर कि जैसी ग्रहों की स्थिति होगी, जैसी ग्रहों के संकेत होंगे, उसी प्रकार के रिजल्ट्स भी आपको मिलेंगे। हमारा कार्य तो इतना होता है कि ग्रहों के आधार पर, ग्रहों की स्थिति के आधार पर हम आपको वो चीज़ वहाँ आप तक पहुँचाने का कोशिश हमारी रहती है कि भाई ग्रहों का संकेत इस प्रकार का है, कुछ इस प्रकार की संभावनाएं बन रही हैं, ताकि आप उन चीज़ों को बेहतर तरीके से समझ सकें और उसी के अनुसार अपने कार्य कर सकें। उससे और बेहतर रिजल्ट्स आपको मिल, मिलने की संभावना बढ़ जाती है। तो साथियों, यहाँ पर क्या है कि जो हमारे आप मेष लगन राशि के जातक हैं, जैसा आप जानते भी हैं कि हम मेनली फाइव पॉइंट्स को लेकर के हमारी आपके साथ डिस्कशन रहती है। जैसा कि एक तो सिंगल जातकों के लिए होती है, दूसरा होती है कि अगर आपका कहीं लिव इन रिलेशनशिप है या आपका कहीं अफेयर चल रहा है तो उसकी कैसी प्रोग्रेस रहेगी, कितना आप प्रोग्रेस करेंगे, ये रिलेशनशिप आपकी और कितनी डे बाय डे मजबूत होगी, स्टेबल होगी, या फिर इसमें कोई प्रॉब्लम तो क्रिएट नहीं हो जाएगी। थर्ड होता है कि वैवाहिक जीवन, अगर आप विवाहित हैं तो कैसा रहने वाला है। फोर्थ नंबर होता है कि भाई विवाहित होने के बावजूद भी कहीं क्या आप इस बात की उम्मीद रखते हैं कि आपका कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो या इसके लिए कोशिश कर रहे हैं या पहले से ही आपके कुछ इस तरीके की रिलेशनशिप चल रही है, तो उसको लेकर के कैसे हालात रहेंगे इस अक्टूबर 2024 में। और नंबर पाँच और अंत में जो है कि वो है नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, कि अगर आप कहीं भी पहले आपके अच्छे संबंध थे, अब आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आ गए। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन का तो मतलब यही होता है कि अब आपका उनके साथ किसी प्रकार का भी किस कोई कांटेक्ट दूर दूर तक नहीं है। तो अगर आपका उनके साथ कोई कांटेक्ट नहीं रह पाए रह गया है तो क्या इस बात की संभावनाएं बनेंगी इस महीने कि आप उनके कांटेक्ट में आ सकते हैं या आपका उनके साथ कांटेक्ट हो सकता है और किस प्रकार का कांटेक्ट हो सकता है, इन सारी बातों पर चर्चा आपके साथ करेंगे। तो साथियों, आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले बात करते हैं मेष लगन राशि की, जो हमारे सिंगल जातक हैं। तो सबसे पहले मैं साथियों आपसे बताना चाहूँगा, जो हमारे आप सिंगल जातक हैं, जिनके जीवन में अभी तक कोई मित्र नहीं बना या बना तो बन के चला गया लाइफ से, आज भी अब आपका किसी के साथ कोई ऐसा संपर्क नहीं है तो आप सिंगल जातक हैं सौ प्रतिशत। और अगर आप सौ प्रतिशत सिंगल जातक हैं तो क्या इस महीने ग्रह आपको सपोर्ट कर रहे हैं कि अगर आप भी ऐसा सोच रहे हैं कि मेरी लाइफ में भी कोई अच्छा मेरा मित्र आए और मैं उसके साथ कुछ अच्छी प्लानिंग करके अपने जीवन, आगे आने वाले जीवन को लेकर के प्लानिंग अच्छी कर सकूं और उनके साथ अपनी लाइफ लीड कर सकूं, कुछ इस प्रकार की संभावनाएं बनने की और कुछ ग्रहों का संकेत है क्या? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि क्योंकि आपके इस कार्य के लिए जो लॉर्ड हैं आपके वो सूर्य हैं साथियों, लेकिन सूर्य की इस महीने स्थिति, हालांकि नौ ग्रहों के राजा कहलाते हैं सूर्यदेव, लेकिन सूर्य की जो स्थिति है वो भी अच्छी नहीं है और अच्छी ना होने के कारण यहाँ पर सूर्य जो है वो विक्टिमाइज हो गए। विक्टिमाइज मतलब विक्टिमाइज होने के कारण थोड़ा सा एक तरीके से मैं यही कहूँगा कि उनकी जो पावर है, उनकी जो ताकत है वो कम हो गई है। और कम क्यों हो गई है आपको भी पता है कि इस माह के आरंभ में ही सूर्य ग्रहण भी लगेगा। जब भी राहु के संपर्क में सूर्य आते हैं उनकी स्थिति कमजोर होती है, वो विक्टिमाइज हो जाते हैं। और जब विक्टिम हो, होते हैं सूर्य तो नेचुरल है कि उनकी कोई भी ग्रह जब विक्टिम मतलब विक्टिमाइज हो जाएगा तो उसकी तरफ, उसकी ओर से कुछ अच्छे और बेहतर और पॉजिटिव रिजल्ट्स जो हैं वो मिलना, हम अपेक्षा करना हमारा बेमानी है। तो यहाँ पर सूर्य की स्थिति क्या है कि एक तो पितृदोष सूर्य ने बनाया हुआ है, राहु के संपर्क में आकर के केतु के साथ उनका संबंध बना हुआ है, तो उसके कारण और शनि का प्रभाव भी आपके ऊपर है। अब इसके क्या रिजल्ट निकल करके आ रहे हैं? इसके रिजल्ट्स ये निकल करके आ रहे हैं कि इस पूरे अक्टूबर के महीने में साथियों <clears throat> एक तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रह सकते हैं। आप जिसको भी पसंद कर रहे हैं, जिसको भी आपने पसंद किया है या जिसके लिए भी आपके दिल में कुछ जगह है चाहत की, तो उनको लेकर के आप कंफ्यूज हो सकते हैं, परेशान भी हो सकते हैं। या ये भी कहा जा सकता है कि आपको आप जिसको आप अपना मित्र बनाना चाहते हैं, अपनी लाइफ में उसका एंट्री चाहते हैं दे, होते देखना अभी तक चाह रहे थे, लेकिन अब कुछ ऐसा आपके देखने में आ सकता है इस महीने कि आपके मित्र से जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो भी अपेक्षाएं कर रहे हैं, वो अपनी उन अपेक्षाओं पर पूरे ना उतरें। तो ये भी आपके लिए एक परेशानी का सबब बन सकता है कि भाई मैं तो इस व्यक्ति से इस प्रकार की अपेक्षाएं कर रहा था, यहाँ तो चीज़ें कुछ डिफरेंट हैं, कुछ अलग हैं। तो ये चीज़ भी कहीं ना कहीं आपको परेशान कर सकती है। और चलिए, अगर ये तो एक पहलू है ही है इस महीने का आपके केस में सिंगल जातकों के, दूसरी ओर ये भी है कि आप स्वयं भी, खुद भी काफ़ी एक तरीके से, या मैंने जैसा कहा है कि कंफ्यूजन वाली स्थिति में भी रहेंगे, और कंफ्यूजन के साथ साथ आप थोड़ा सा चिंतित वाली चिंतित भी रहेंगे, टेंशन में भी रह सकते हैं, और टेंशन आपको कई बातों को लेकर के भी हो सकती है, कुछ अलग अलग चीज़ों को लेकर के। तो यहाँ पर जो हालात दिख रहे हैं आप मेष लगन राशि के जो सिंगल जातक हैं उनको, क्योंकि आप कुछ अपनी परेशानियों में ही इतने परेशान रहेंगे कि इस महीने आपका कुछ इस प्रकार की प्लानिंग करना या प्लानिंग पे एक्शन लेना ये मुझे संभव नहीं लग रहा है किसी भी एंगल से। तो ये महीना आपके लिए मैं इतना ही कहूँगा, जो हमारे सिंगल मित्र हैं, जातक हैं, उनके लिए ये ग्रहों की ओर से बिल्कुल भी सपोर्ट ग्रह आपको नहीं कर रहे हैं साथियों। उपाय मैं आपको दूंगा, उपाय आप करें। मैं मानता हूं कि अगर आप उपाय करेंगे तो उसका अच्छा परिणाम आपके सामने जरूर आएगा सिंगल जातक के लिए। दूसरा मैं बात करूंगा कि अगर आप relationship में या आपका कहीं लव अफेयर चल रहा है तो कैसा रहेगा हालात। प्रिय साथियों, मैं आपसे इतना भी बताना चाहता हूं कि देखिए, अगर आप कहीं relationship में हैं या आपका जो मेष लगन राशि के जातक या आपका कहीं लव अफेयर चल रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा इस relationship में या इस अफेयर में, इन संबंधों में जो चीज़ें निकल करके आ रही हैं ग्रहों के द्वारा, वो ये आ रही हैं निकल करके कि एक टाइम तक तो आपका मित्र भी आपको सपोर्ट करेगा, सपोर्ट तो करेगा, लेकिन जब वो आपका एटीट्यूड देखेगा, नजरिया देखेगा, तो कहीं ना कहीं या तो वो भी डिसअपॉइंट होगा या आपका बिहेवियर देखेगा, और बिहेवियर थोड़ा सा निगेटिविटी की तरफ दिखता है, थोड़ी निगेटिव अप्रोच, निगेटिव मतलब नकारात्मक व्यवहार। तो आपकी ओर से कुछ इस तरीके की समस्याएं अपने मित्र को, जो आपका मित्र है उसको ये फेस करने की यहाँ पर पॉसिबिलिटीज ज़्यादा दिखती हैं। आपसे वो, आपसे कुछ शिकायतें उसको जरूर रहेंगी। एक हद तक तो वो इग्नोर करने की कोशिश करेगा आपका मित्र कि भाई चलिए इग्नोर करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ते हैं, होता है, हो जाता है, कभी इंसान है। लेकिन जब वो देखेंगे कि ये चीज़ें तो रेगुलरली ये चीज़ें आ रही हैं और माह मध्य के बाद तो आपका बिहेवियर और भी ज़्यादा निगेटिव एक तरह से एटीट्यूड आपका रहने वाला है अपने उस मित्र के प्रति, तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि कमियां आपकी ओर से ही रहने वाली हैं। और ये भी हम आपको बराबर बता रहे हैं कि बावजूद इसके कि आपकी ओर से ही कमियां रहेंगी अधिक, चाहे वो आपके व्यवहार में हो, चाहे बोलचाल में हो, या किसी भी कैसे भी हो, कमियां आपकी ओर से रहेंगी। मित्र जो है आपका एक हद तक आपको सपोर्ट करेगा या आपकी इन ऐसी चीज़ों को इग्नोर करेगा, लेकिन अंत में जाकर के जब वो भी परेशान होगा, हर्ट होगा, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे बजाय इसके कि आप इस एंजॉय करें मेष लगन राशि के अपनी इस रिलेशनशिप को या अफेयर को, यहाँ पर मुझे कुछ परेशानियाँ दिखती हैं, टेंशन दिखती है। उपाय अंत में जरूर दूंगा, उपाय आप करें अगर चाहते हैं कि ये सब चीज़ें ना हो इस महीने, क्योंकि ग्रहों की स्थिति बिल्कुल फेवरेबल नहीं है साथियों। और जब ग्रहों की स्थिति फेवरेबल नहीं होती तो इंसान कुछ नहीं कर सकता, कितना भी कोशिश कर ले। अब बात करते हैं वैवाहिक जीवन को लेकर के कि वैवाहिक जीवन आपका कैसा रहेगा। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि आपका जो वैवाहिक जीवन है ये माह के आरंभ से लेकर माह के मध्य तक बहुत अच्छा सुखों का आनंद ले रहे हैं आप मेष लगन राशि के जातक। लेकिन क्या है कि जैसे ही माह का मध्य आरंभ होगा, सत्रह तारीख को सूर्य जैसे ही नीच अवस्था में आपके विवाह के घर में प्रवेश करने वाले हैं माह के अंत तक, वो फिर आपके वैवाहिक जीवन में तनाव, टेंशन ये सब देने वाले हैं। तो आपको सभी को ही आवश्यकता है, चाहे वो आप सिंगल जातक हैं, चाहे लव अफेयर जिनका चल रहा है या रिलेशनशिप में है, या वैवाहिक जीवन के जो अपना लीड कर रहे हैं मैरिड लाइफ, या फिर जो एक तरीके से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है, या फिर जो नॉन नो कॉन्टैक्ट में, सबको ही ये उपाय करने की आवश्यकता रहेगी इस माह। अन्यथा क्या है कि हम उपाय कभी भी लव राशिफल की जब चर्चा करते हैं तो देते नहीं हैं, लेकिन इस बार हम आपको उपाय हमको देने पड़ रहे हैं ग्रहों की प्रतिकूल स्थिति को देखते हुए। आपसे हमारा निवेदन है कि इन उपायों को अवश्य करें और पूरी शिद्दत और निस्वार्थ भावना से करें अगर आप चाहते हैं अच्छे परिणाम आपको इस महीने प्राप्त हों। क्योंकि ग्रहों की स्थिति में बार-बार यही रिपीट कर रहा हूं कि ये फेवरे-, फेवरेबल नहीं है और मैं खुद इन ग्रहों की स्थिति को देख करके संतुष्ट नहीं हूं। साथियों, ज्योतिष का फायदा यही है, एस्ट्रोलॉजी हमारा मार्गदर्शन करती है। यही इस ज्ञान का सबसे बड़ा जो एडवांटेज है वो ये है, चीज़ों का पहले से एहसास हो जाना, अनुभव हो जाना, पता लग जाना कि कब क्या होने की संभावना है, और हम उसी हिसाब से अगर कार्य करें, एक्शन लें, तो काफ़ी कुछ चीज़ें हम संभाल सकते हैं। तो यहाँ पर बात करेंगे अब एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स को लेके। तो साथियों, एक्स्ट्रा मैरिटल की जो स्थिति है ये माह के आरंभ से लेके और माह के मध्य तक बहुत अच्छी रहने वाली है। आप इसको पूरा एंजॉय करने वाले हैं, आनंद लेंगे। महामध्य के उपरांत चीज़ें थोड़ा धीरे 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 वो एक तरीके से नॉर्मल होती चली जाएंगी, लेकिन आप आरंभ से लेके माह के और मध्य तक इसको पूरे तरीके से एंजॉय करेंगे अपनी इस एक्स्ट्रा मैरिटल लाइफ को। और ये भी बात है कि अगर आप नहीं भी हैं पहले से इस रिलेशनशिप में, तो ये भी मैं बता दूं आपको कि संबंध बनने की भी यहाँ पर संभावना है इन पंद्रह दिनों में, शुरू के, अक्टूबर के माह के आरंभ से माह के मध्य के बीच में आपका किसी के साथ कुछ अफेयर भी चल सकता है या आपका फ्लर्ट वगैरह हो, कुछ इस तरीके की भी पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब आते हैं अंत में नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के ऊपर कि भाई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन पे अगर आप चल रहे हैं तो क्या इस बात की संभावना बनेगी कि आपका भी कहीं संपर्क स्थापित हो। साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं, देखिए कि यदि आप नो कॉन्टैक्ट में हैं तो सबसे पहले तो आप अपनी सोच बदलिएगा। जो निगेटिव थॉट्स हैं ना आपके, वो ही सबसे बड़ा परेशानी का कारण है इस रिलेशनशिप में। तो आप सबसे पहले तो अपनी सोच को तो पॉजिटिव करें। सारी कमियां अगर हम दूसरे के अंदर ही देखेंगे, दूसरे में ही हमें सारी कमियां दिखाई देंगी और हम अपने अंदर नहीं झांकेंगे, अपने अंदर नहीं देखेंगे कि हमसे भी कुछ गलतियां हो रही हैं जाने में अनजाने में, जिनका हमको एहसास ही नहीं है, तो फिर तो बात कैसे बनेगी, नहीं बन पाएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा एनालाइज करें अपनी जो गतिविधियां हैं, अपनी सोच के बारे में, उनको भी थोड़ा सा एनालाइज करें। कहाँ क्या करेक्शन करने की ज़रूरत है, क्या चीज़ों को सुधारने की आवश्यकता है, ये बहुत आवश्यक है इस समय आपके लिए। और मैं जहाँ तक समझ पा रहा हूँ कि मेरा कहना भी एक तरीके से व्यर्थ है, क्योंकि ग्रहों की जो इतनी प्रतिकूल स्थिति है वो आपको कुछ ऐसा करने देगी नहीं। कहना हम चाहते हैं, ग्रहों की स्थिति ऐसी बन रही है तो हम उसी के आधार पर आपका मार्गदर्शन कर रहे हैं, लेकिन हमें लग नहीं रहा कि आप आसानी से इन बातों के लिए एग्री होंगे कि हाँ भाई मैं अपनी भी कमियां दूर करूं पहले, सामने वाले की कमियां मैं बाद में देखूंगा, पहले मैं अपने आप को तो ठीक करूं, पहले अपनी सोच ठीक करूं, जहां पर मुझसे गलतियां हुई हैं उनको रेक्टिफाई किया जाए, ये सब चीज़ें। और वे यहाँ पर आपको एक बहुत अच्छी बात बताएंगे कि जो आपका वो मित्र है जिसके साथ आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं, वो पूरी तरह से ऐसा नहीं है कि वो आपके अगेंस्ट है। ये एक बहुत ग्रहों की तरफ से जो संकेत है वो यही है कि वो आपसे अगेंस्ट में नहीं है, कुछ चीज़ों को लेकर के वो आपकी नाराज हो सकता है। तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि देखिए, हालांकि ये महीना ऐसा नहीं है कि अगर आप उनसे संपर्क करेंगे तो कुछ फ्रूटफुल रिजल्ट्स आपके सामने आएंगे। मैं इस बात की तो आपसे गारंटी के साथ बात नहीं कह सकता क्योंकि ऐसी स्थिति नहीं दिख रही है ग्रहों की, लेकिन हाँ इतना मैं ज़रूर कह पा रहा हूँ और इसे इस बात को कहने में मुझे कोई संकोच नहीं है कि आपका जो वो मित्र है ये आप जान लीजिए, समझ लीजिए, और अगर आपको कहीं से कुछ अच्छा संकेत मिल रहा होगा तो ये बात आप अनुभव भी करेंगे कि आपका जो वो मित्र है वो, मैं तो कहता हूँ कि आपसे ज़्यादा तो सपोर्ट उसका है आपके लिए, चाहे वो सपोर्ट हिडन सपोर्ट हो, आपको ना दिख रहा हो, आपको महसूस ना हो रहा हो, लेकिन है। ये बात बिल्कुल सही है जो हम आपसे बता रहे हैं। लेकिन कुछ बातों को लेकर के उनको भी आपसे शिकायत और कंप्लेंट है। इन्हीं बातों पर आपको गौर करने की आवश्यकता रहेगी। सबसे बड़ी जो बात है वो यही है, अगर आप कुछ आगे बढ़ना चाहते हैं और इस संबंधों को बेहतर बनाना चाहते हैं तो। साथियों, ये तो थी चर्चा आप मेष लगन राशि के जातकों के इस लव लाइफ को लेकर के। अब मैं आपको दूंगा वो उपाय कि जिनके करने से आपको निश्चित रूप से कुछ बेहतर परिणामों की प्राप्ति होगी। साथियों, सबसे पहला उपाय तो ये है कि बिना नागा प्रातःकाल स्नान आदि से फ्री हो जाएं। उसके बाद आप तांबे के पात्र में जल लें, शुद्ध जल लें, थोड़ा गंगा जल मिला लें और सूर्यदेव को अर्घ दें। और उसी समय आपको इस मंत्र का 108 बार मनी मन जाप करना है। ओम हिराम ह्रीम ह्रौम सह सूर्याय नमः। और अगर आप थोड़ा समय और निकाल सकते हैं और भाई रिजल्ट्स चाहिए तो समय तो निकालना पड़ेगा, अच्छे रिजल्ट्स चाहिए तो, तो आपको अपने घर के पूजा घर में बैठ करके, पूजा घर के सामने बैठ करके आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ चाहे आप 10 मिनट करें या 15 मिनट करें, जरूर करें। और हनुमान जी की पूजा संध्या के समय करना बिल्कुल ना भूलें, नियमित रूप से। रिजल्ट्स आपको, जितनी बात हमने आपसे की है इसमें काफ़ी हद तक आपको अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त हो जाएंगे। आप निगेटिविटी से पॉजिटिविटी की तरफ आपको रिजल्ट्स आते हुए दिखेंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप मेष लगन राशि के जातकों का मंथली लव राशिफल, मासिक लव राशिफल माह अक्टूबर 2024 का। हमने पहली बार कह सकते हैं कि उपाय दिए हैं बड़े लंबे समय के बाद लव राशिफल में, अन्यथा हम देते नहीं हैं क्योंकि यहाँ ग्रहों की स्थिति काफ़ी प्रतिकूल है, तो इसलिए हमने उपाय देना यहाँ पर मुनासिब समझा, उचित समझा। आप इन उपायों को जरूर करें, अच्छे लाभ प्राप्त करेंगे। तो ये था आपका मंथली लव राशिफल मेष लगन राशि के जातकों का अक्टूबर 2024 का। यदि आपको ये चर्चा पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में यदि आप इस वीडियो को शेयर करेंगे दूसरे लोगों में, उनको भी एक अच्छी इन्फॉर्मेशन जाएगी उनके पास और इसका एडवांटेज वो ले पाएंगे। और यदि आप चाहते हैं आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे बनते हैं एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर, वे भी सब विद नोटिफिकेशन समय रहते आप तक पहुंच जाएं और आप उनका भी सबका लाभ ले सकें, तो साथियों फिर आप बिना देर किए बेल आइकन जरूर प्रेस करें। इसी के साथ अब हम अपने आप सभी दर्शकगणों से, मित्रों से इजाज़त लेना चाहेंगे और अपनी वाणी को भी विराम देंगे और कार्यक्रम का करेंगे समापन। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।